चलिए चेप्टर का नाम एकदम न्यू चेप्टर क्लबिंग ओफ इंकम और सर कितने नंबर का आएगा ये एक्जाम में सिक्स मार्क्स के कोशन पूछे जाते हैं और अकसर ये कोशन आता ही आता एक्जाम के अन्दर हम बाद में बात करेंगे कून से प्लेस पे आएगा ये कोशन लेकिन हाँ ये कोशन छे नंबर का आएगा सर इस चप्टर के अंदर आपको सरिफ और सरिफ net to net एक से सबा घंटा ध्यान देना है आपका class में चप्टर revise हो जाता है, class में तयार हो जाता है, class में याद हो जाता है बस लिखने की एक पर आपको practice करना है यहाँ पर section वैसे law कहता है income tax के भईया clubbing of income में section 60 से लेके section 65 तक पढ़ाया जाएगा 65 तक, लेकिन आपके exam के point of view से इतने 5 section आपको नहीं पढ़ने है बहुत limited section पढ़ने है मैंने एक section लिखा हुआ, इस section को अभी थोड़ी दिर के लिए हम क्या कर देते हैं सर ignore करते हैं पहली बात, यहाँ पर जो मन में एक सवाल आता है मेरे मेरे सवाल आता है मन में के भाई, इस chapter को क्यों बनाया गया heads of income तो समझ में आता है कि यहाँ से income होगा तो पता होना चीए तो जो आपका clubbing है clubbing of income sir ये chapter बना क्यों मैंने कहा है law पहले हुआ ही नहीं करता था, राजाओं के टाइम पे law नहीं हुआ करता था जैसे जैसे लोगों ने अपना दिमाग चलाया उस गलत काम को रोकने के लिए कानून बनता गया और बनते बनते इतने ज़्यादा pages के कानून हो गया कि उसकी study भी करने पड़ती है जिसे एलिल भी करते है बच्चे लोग तो सर इसके पीछे भी कोई कहानी रही होगी बिलकुल इसके पीछे पहले एक बार background समझ लेते हैं फिर आपको समझ में आ जाएगा सर ये chapter क्या है हुआ ये कि मैं एक example ले लेता हूँ Mr. X Mr. X का income अगर मैं इसके income की बात करूँ आप ध्यान से सुनिएगा ये Mr. X है इसका salary पांच लाक रुपे का है मतलब सब कुछ करने के बाद और house property से income दो लाक रुपे का है पांच लाक और दो लाक मैं दुबारा सारी चीजे बताऊँगा चिंता मत करी मुझे एक example पहले लेने दीजिए तब आपको समझ में आ जाएगा अभी मैं hand raise वगएरा का doubt नहीं ले पाऊँगा तो पांच और दो साथ अब इसकी tax liability निकाली जाए तो सर्ट tax liability इसकी देखी जाए तो total साथ लाग का तो अब टू 250 law कहता है अब टू 250 निल next 250 सर old regime करोगे new मैं old ही लेके चलूँगा basically 5% के हिसाब से 12,500 balance सर 5,000,000 का हिसाब हो गया तो बचे कितने 2,000,000 इस पे at the rate 20 that is 40,000 यहाँ पे हो गया 52,500 52,500 it's clubbing of income topic हाँ जी बिल्कुल clubbing of income ही चल रहा है तो यह जो 52,500 है यह इसका tax है अब जो Mr. X है इसकी कमाई 7,000,000 रुपे है और 7,000,000 रुपे में से इसे मान लेते हैं मोटा मोटा 52,000 रुपी से इसे government को tax भरना है हर साल salary भी fix रहती है लगबग और rental income भी fix है अब कौन वेक्ती चाहता है के मेरे pocket से पैसे निकालके सरकार को दे दे कोई भी नहीं चाहता अब इसने अपना लगाया mind mind ये लगाया के भाई government कहती है पहले इसने पूरा study किया government कहती है पांच लाख रुपे तक की income पे आपका जो tax होगा वो zero होगा पांच लाख की income पे tax होगा वो कितना होगा तो कहीं न कहीं देखा जाए तो सर दो लाख रुपे में पचास जार रुपे का tax भरना पड़ रहा है अगर इस दो लाख के income कोई खतम कर दिया जाए तो फिर क्या बात होगा तो फिर हम बच सकते tax नहीं देगा तो जो आपके दिमाग में planning चल रही है कि क्या कर सकता है ये वही इसने किया होगा कि इस दो लाख के income को नहीं दिखाना चाहता है अब सर दो लाख के income को क्या करा है इसने एक्सने मान लेते हैं कि इसकी sister है और widow sister है और अपनी widow sister के नाम पे ये income दे देता है दो लाख next year जब income tax भरना हुआ ना इसको तो एक्स ने income निकाला salary पांच लाख और इसके उपर tax निकाला गया तो सर जीरो सर पांच लाख पे धाई लाख निल 87 A B मैंने ले लिया इसके इंदर consider कर रहा हूँ इसके sister ने भी इसकी sister की income और इसका भी tax बस इसने करा क्या है अब ये 2 लाख रुपे क्या लगता है जैन्विनली अपनी sister को दे ही दिया हूँ इसने सिर्फ tax बचाने के लिए उसके नाम पे account के अंदर डलवाए और फिर ATM से निकाल के लिए आया हूँ कहानी यही है सारी यहां पे government आई income tax officer आये भाई X पिछली बार तुमने tax भरा था इस बार तुमने tax नहीं भरा है और tax तुमारा बनता है 52,500 आप tax को payment करिए government ने बोला किस से बोला sir government ने Mr. X से X ने बोला sir इस बार ना मैंने जो दो लाक रुपे की income है वो मैंने अपनी बहन जो मेरी sister है वीडो है उस बिचारी के नाम पे कर दिया है अब जो मेरा मकान है उस मकान का किराया मैं नहीं लिया करूँगा मेरी sister को दे देते हैं वो अपना घर चलाएगी genuine reason हो भी सकता और नहीं भी हो सकता अगर इसको इस तरीके के छूट दे दिया जाए हर को यही करेगा कहीं से भी किसी को भी transfer कर देगा कोई बोलेगा बहन है कोई बोलेगा मेरा brother है कोई बोलेगा कुछ और है अलग-अलग इसके सामने excuse आएगा government ने बोला sir आपको tax देना पड़ेगा government ने कहा आपको tax देना पड़ेगा sir Mr. X अड़ गया और Mr. X ने कहा कि भाया मैं tax नहीं दूँगा ऐसा कौन सा कानून है जहां पे tax देना पड़ता है अगर मेरी जितनी income है मेरी income पे tax लोगे ना कि आप दूसरे की income पे भी मेरी tax दिम्यदार हूँ तो government ने कहा नहीं जी ये income आपने sister को दिया हमें सही नहीं लग रहा ये income हम आप में जोड़ देते हैं बोला ऐसा तो नहीं होगा और कहीं law बना भी नहीं था कहीं law बना भी नहीं आए था ये case भी आया था एक 1983 की बात है case case law जब मैं honors के सारे करूँगा तो मैं उस पे बताऊँगा तो उसने बोला ऐसा नहीं होगा तो उस time पे government क्या चाहती है कि इसके sister जो इसके sister है इसके sister की income को कहा दे दे जो इसके sister के पास जा रहा है किस में जोड दिया जाए तो सार club का मतलब होता है जोड़ना club का मतलब होता है ये वो वाला club नहीं है ठीक है न यहाँ पे club का मतलब क्या है add करना यानि government क्या चाह रही है कि आपकी sister वाली income जो आप disclose कर रहे हैं अपनी sister वाली income उस sister वाली income को हम sister की नहीं मानेंगे जो आप नहीं दी है उसको हम आप में ही जोड के फिर अगर आप में जोड देंगे तो फिर से हमारे पास इतनी income generate हो जाएगे SSC X ने बोला कि सर ऐसा नहीं हो सकता कहीं law में भी नहीं लिखा हुआ फिर government को एक page और बढ़ाना पड़ा और government तब लेके आई वहाँ पे section 60 बोला चलो इस साल तो बच गए अगले साल हम आपको section भी दिखाएंगे इस section में लिख दिया गया कि अगर आज के बाद कोई भी वेक्ति आज के बाद कोई भी वेक्ति अपनी इंकम किसी नाम पे transfer करेगा without transfer of assets मतलब sir assets आपके पास ही है सिर्फ FD आपने अपने नाम पे करा रखा उसका भी आज बोल रहे हैं वो ले रहे हैं ऐसा नहीं चलेगा आज के बाद कोई भी income आपने transfer किया किसी के पास without transfer of assets then वो income उसी की मानी जाएगी जिसने वो income transfer किया है तो उसके बाद introduce हुआ section 60 तो इस chapter का background ये है कि जो income बचाने के लिए हम अपने income को क्या करते थे distribute कर देते थे क्योंकि जितना ज़्यादा income होगा सरकार के पास tax उतना ज़्यादा आएगा उसने क्या करा income कुछ अपने बेटे के नाम कुछ वाइफ के नाम कुछ अपने sister के नाम कुछ brother के नाम ऐसे spread करने लग गए और यही काम note बंदी में भी करा था अगर आप ध्यान दो अगर जिसके घर में पैसे रहे होगे पैसे को spread कर रहे तो कि government पूछे इससे धाई लाक रुपे भई यह तुमारे अकाउंट पे कैसे आया तो आप बोल दो सर धाई लाक पे तो टेक्सी नहीं है तो यहाँ पे government लेखिन उनको यह नहीं पताता नहीं कि सरकार deemed भी माल लेती है तो section 60 आया तो इसका chapter का purpose यह है कि अगर आपने income को किसी और को दिया हुआ है genuine reason अगर हमें लगता है तो ठीक है भाईया नहीं तो वो income आप में जोड़ देंगा आप दे दो उनको उनको सारी income दे दो आप हमें मतलब नहीं है आपके income में जोड़ के और आप से उसके उपर text वसूल लिया जाएगा तो सबसे पहले section introduce वह 60 section 60 क्या कहता है वही सामने लिखा हुआ है आपके sir section 60 कहता है कि transfer of income without transfer of assets मतलब sir Mr. X ने मैं example ले लेता हूँ वही same आप जिसको note करना और note और मैं बता हूँ तो ऐसा जब question आता है कि section 60 explain करिए तो इसके जो theory है वो तो मैं read करा दूँगा दो line की theory है कि income transfer without transfer of assets then income will be club in the hand of the transferer not transferee तो दो तिन line का है लेकिन आप जो मैं example लिख रहा हूँ वो example भी आप लिख के आ जाएं कि suppose for example Mr. X has a income किसके सीज का income है Mr. X का एक salary income है कितने का 5 lakh और एक house property की income है कितने की 2 lakh total income इसकी कितने की है 7 lakh out of which इसने 2 lakh रुपे transfer कर दिया किसके ये 2 lakh रुपे transfer कर दिया इसने तो सर ये जो transfer कर रहा है ना इसे बोलेंगा transferer और जो इसकी sister है इसकी जो sister है और ये sister जो income ले रही है ये है transferee तो इसने क्या कर रहा है इसके नाम पे transfer कर दिया तो आप बताईए किसके अंदर income जो है ये किसका माना जाएगा tax के purpose के X का तो इसका answer होगा कि ये जो income club होगा यानि clubbing जो होगा in the hand in the hand of बताईए Mr. X not इसके sister not his यानि मैं यहाँ पे देखो जादा time मैं क्योंकि conclude way में आपको मैं notes के अंदर मैं चीजे डाल दूँगा जिसमें पढ़ लोगे मैं कोसिस करूँगा एक स्टोरी बना के देदू कि X है X ने अपने income अपने video sister के नाम पे transfer कर दिया और आप बताईए कि इसका क्या provision होगा क्या applicability होगा तो उस case में उसमें बताना होगा तो पहले तो देखे यह section बड़ा सीधा सीधा section है और हर section के पीछे कहानी है logic है कि कैसे हुआ कैसे बना genuine है ऐसा नहीं कि बन के आगे आगे आप पढ़ने लग गया पहले किसी नहीं सा fraud नहीं किया होगा तो यह section नहीं रहा होगा जब लोगोंने दिमाग लगाया तो यह section बन गया तो बताईए पहले इस section में कोई दिक्कत क्या कहा income transfer without transfer of assets then income will be club in the hand of transferer किसके in the hand of transferer not transferie simple सी बात है इस section की हम बात करें पहले यहां तक समझ में यहां तक बताईए किसी को कोई दिक्कत है तो यह section में इस section में किसी को दिक्कत clear है चलिए सर इसके बाद इसके बाद आपको लगता है सरकार एक कानून बनाएगी उस कानून को तोड़ने के लिए दूसरे लोग दिमाग नहीं लगाएंगे लगा सकते हैं यानि एक्स ने सोचा यार यहां पर इसने बोला है इस बार तो मैं text दे देता हूं एक्स की सोच देखिए यानि एक्स परेशान किस बात को लेके था उस दो लाग की इंकम को salary था पांच लाग और house property यानि इसके घर से इंकम सर दो लाग जादा भी हो सकता है in fact मैंने दो ही लिखा मैं चार भी लिख सकता हूं इसको मैं एक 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 इसामपल लेके चल रहा हूं पूरा चप्टर में तो तके समझ में आ जाए सात लाग रुपए इसने फिर से क्या करा ये इंकम अगर दे देता है अपनी sister को और ये government को कहता है सर ऐसा कौन से कानून में लिखा है कि मैं अपनी income किसी और को दे दूँ और उसके उपर भी मैं text दूँ तो government इसको बोल सकता है सर ये section 60 में लिखा है आप उसको पढ़ लिजिए और आप सात लाग रुपए पर text दीजिए इसने जब section 60 लिखा था तो वहां लिखा था without transfer of assets ये बात इसके दिमाग में लग गई मतलब ये section तभी हमें हमारा कुछ बिगाड सकता है जब तक मेरे पास assets है अगर मैं income भी दे दूँ और assets भी दे दूँ तो काम बन जाएगा फिर तो government का ये section मेरे उपर applicable नहीं होगा इसने क्या करा बोला भाईया ये section आपने सही बोला मुझे पढ़ने के लिए अब मेरा काम करते हैं फटा फट से लेकि आओ property का paper और इस मकान का property का paper बना दिया और property का paper बनाया और property का paper जो था जो इसने बनाया अपनी sister के नाम पे अगर मैं property अपने भाई को दे दूं, क्या पता कल मिले या ना मिले, sister को दे दूं, तो risk है, मिले या फिर ना मिले, tax planning करी, और tax planning करके इसने बोला, ऐसा करता हूँ, will के अंदर वसीयत में लिख देता हूँ, ये property एक साल के लिए, जैसे एक साल खतम होगा, एक नया will बनाऊँगा, फिर अगले साल के लिए, मैं किसी को भी property दूं, क्योंकि मेरे से बोलने आएगा, ये income किसकी, भाई, पिछले साल मेरे पास थी नहीं मकान ये, किसका था ये मकान, उसका उससे low tax, यही कहानी बन सकती है, तो इस property को जब transfer किया न, तो इसके उपर लगा दिया, condition, देख रहे हो, इसे डर भी है, और इसने अपने डर का समाधान भी किया, अब सर, ये जो property है, इस property की जो income है, वो चला गया इसके sister के पास, अब government ने बोला, अब इसका tax भरने का फिर से style क्या रहा होगा, पुराने वाले style पे आ गया, सर, salary, 5,00, tax, 0, HP इसकी sister ने भढ़ा होगा, 2,00, और tax, again government आई, और government ने बोला, भाईया, आप तो 52,000 के असपास tax देते थे, अब ये क्यों नहीं दे रहे हो, X ने reply किया, सर, आपका जो section 6 है न, वो कहता है, आप income सिर्फ दोगे, तब मेरे में जूड़ेगा, अब तो मैंने income के साथ-साथ assets भी दे दिया, यानि कहता है, अगर आपने income transfer किया, without transfer of assets, तब मेरे में जोड़ सकते हैं, अब तो ना तो मेरा assets है, नहीं मेरा income है, तो काईदे से देखा जाए, तो मैं अपने income पे अलग tax दूँगा, और मेरे sister, अलग test देखी, दोनों का tax का अलग-अलग कर दिया, जब ऐसा हुआ, तो government को फिर सोचना पड़ा, अब आप देख रहे हूँ, साफ साफ देख रहा है इसकी क्या है, चला की, अब इससे निपटने के लिए government फिर से एक section लिया आएगा, बोला, चलो भाई, हम आपके लिए एक section लेके आते हैं, और section का नाम है, section, section 61, revocable transfer, के आपने assets दिया मानते हैं, ओके, लेकिन जब उसने deed पढ़ा, बोला, एक साल बाद इसी को वापस मिल जाएगा तो भाई, दिक्कत है, बोला, जब कभी भी आप, जब कभी भी आप कोई भी assets किसी के नाम पर transfer करोगे, और वो revocable हो, sir, revocable का मतलब क्या है, वापस आपको मिल जाए किसी ना किसी शर्तों पर, तो हम मान लेंगे, कि वो assets कभी आपने transfer किया ही नहीं, और वो income आप में ही taxable, यानि वो income जो है, वो taxable कर दिया जाएगा, तो इस तरीके से हमारे section 61 लाए गया, ताकि कोई condition ना कर पाए, अब revocable transfer जब आया, तो उसके साथ साथ कुछ exception भी आया है, कहा गया कि सर, मैंने अपनी wife के नाम पे ये asset transfer कर दिया है, permanently, अब बताइए, आप revocable की बात करते हैं ना, मैंने अपनी wife के नाम पे permanently transfer कर दिया है, अब तो revocable नहीं है, अब wife अलग देगी और मैं अलग दूँ आँ, जब इसने revocable transfer का किया ना, revocable transfer का कर दिया, फिर इसने दिमाग लगाया होगा, दिमाग क्या लगाया, कि अब सर जो मैं transfer करूँगा ना, वो मैं करने वाला हूँ permanently, हट आउट, टेंशन खतम करो, लेखिन जैसे, x ने क्या किया, अपना घर अपनी wife के नाम पे दे दिया, और permanently दे दिया, income tax वाले बोलते हैं, wife को दिया, तो पैसे लिये या नहीं लिये, consideration लिया ही नहीं लिया, उसने बोला, लिया ना, 100 रुपे लिया, बोला, educate consideration चाहिए, मतलब, परियाप्त, जितनी property की fair market value है, उतनी consideration लोगे, तब मानेंगे, तो अगर इसने अपनी wife को कोई property transfer कर दिया है, और उसका income भी उसी के नाम पे जा रहा है, जो house property से income है, तो ऐसे situation में, अगर यहाँ पे पैसा है involved, लेन देन में, तो suppose करो, इसकी wife ने इसको दे दिये पूरे 5 करोड की property है, पूरे 5 करोड रुपे दे दिये, तो इसका मतलब सर इसने क्या करा, sold कर दिया, कितने का sold कर दिया, 5 करोड, जैसे 5 करोड का बेचा, less क्या हो जागा भी पीछे chapter पढ़के आए, मान लो 2 करोड का है, तो क्या देगा यह 3 करोड पे, capital gain देदेगा, government यहां से नहीं, तो यहां से बसूर लेगी tax, अगर इससे educate consideration नहीं लिया गया, तो साफ साफ पता चल रहा है कि आप फिर से पैसे को, tax को बचाने की कोशिस कर रहे हो, तो बोला गया भीया, अगर ऐसा situation हुआ ना, तो permanent transfer किया भी हो, तो यह transfer हम किसका मानेंगे, transferer का ना की transfer ही का, तो हमेशा किसमे taxable हो जागा, transferer, सिर्फ सर यह इसके उपर applicable नहीं हुआ, तो वहीं से section यह लिया गया, इसलिए इसमें ज्याद़ डिटेल नहीं है, discussion deemed ownership, section 27 में इसके discussion कर ले गई है, लेकिन सर, अगर इसकी wife divorce हो जाएं, और फिर permanently transfer करते हैं, without education consideration, तो ऐसे situation में यह अलग है, और उसकी wife अलग है, तो दोनों अलग-अलग tax देंगे, किसी का income को जोड़ा नहीं जाएगा, club नहीं किया जाएगा, same sun के नाम पे करता है, okay कोई दिक्कट नहीं है, daughter के नाम पे करता है, तो ध्यान देना है, minor और married इसका ध्यान देना है, अगर daughter के नाम पे करता है, अगर married daughter है और वो minor है, चैकोई भी married daughter है तो उस case के अंदर अलग-अलग tax देंगे, तो यहाँ पर यह सारे provision के साथ इन्होंने क्या करा यानि सर अब आप income tax बचा ही नहीं सकते अगर आपने अपना income किसी और के नाम पर कर दिया और assets आपके पास ही है तो section 60 लग जाएगा section 60 क्या कहता है कि अगर आपने income transfer किया without transfer of assets then income will be club in the hand of transferer not a transfer अगर आपने assets भी transfer कर दिया और वहाँ पर condition लगा दिया तो उस situation में भी यह उसमें होगा जब condition की बात करी तो x ने और दिमाग लगाया बोला भाई यह condition और government ने भी जब condition लिखना चालू किया ना तो condition में बोला condition दो तरीके के होते हैं एक certain एक uncertain दो तरीके के condition एक certain और एक uncertain सर सर्टेन का मतलब जो होनत है है मैंने बोला आगले साल दिवाली आएगी तो पक्का है आना आएगी तो ऐसे condition certain ही इसने certain के उपर बोला अब किसी वेक्ति ने मान लेते हैं x के लाबा मान लेते हैं Mr. Y है इसने अपने friend के नाम पे transfer कर दिया x को देखा इसने बोला रहे हैं यह ऐसा काम कर रहे हैं अपने friend के नाम पे transfer कर देते हैं और इसने अपना property transfer कर दिया अपने friend के नाम पे और सर इसने condition देखो क्या लगाई इसने will बनाया और इस पे condition लगाया तो condition लगाने का मतलब है कि जो property इसके friend के नाम पे गया वो क्या होगा वापसी, condition लगाया है कि जब तक मेरा friend marriage नहीं करता, तब तक ये property उसके पास है, ये भी condition revocable तो है, कि ये property मेरे को वापस मिलेगा, लेकिन जब तक वो, अगर मानलो इसका friend योगी निकला तो, तो भाईया इसका तो गया property, तो ये वाला चीज जो इसने point बोला न, ये uncertain है, तो बुला गया, अगर ऐसा transfer देखा गया, तो भाईया, दोनो separate separate text भरिए, समझ रहे हो, दोनो separate separate, या फिर ऐसा कोई bill लिख दे, till death, ये property मैंने इसको दे दिया, till death, पता चला, देने वाला पहले चला गया, हो सकता है possibility, तो उसमें हमारा क्या है, risk जादा है, लेकिन death में भी ये हो सकता है, अगर उसको fancy की सजा मिली हो, तो वो date fix है, death हमारा uncertain है, पका नहीं है, लेकिन अगर fancy की सजा मिली हो, तो certain हो जाता है उस case में, तो वो भी देखना पड़ेगा, यानि आप जब revocable transfer किसको बोलोगे, revocable transfer वो transfer है, जो आपके पास exact वापस आ जाएगा, लेकिन जो वापस कब आएगा, ये नहीं पता, that is not included in the definition of the revocable transfer, तो अभी तक हमने दो section देखे हैं, पहला section हमने क्या देखा सर, transfer of income without transfer of assets, definition हम पढ़ लेंगा है, लेकिन पहले हमें दिमाग में आना चा है, कि कोई भी वेक्ती, जैसे Mr. X है, इसने अपना property transfer कर दिया सर, और transfer कर दिया किसी के भी नाम पे मान लेते हैं, इन दा name of Mr. Y with condition, with condition, जैसे 25-1-2024, यानि एक certain date दे दिया, ऐसे condition के साथ है, तो इस तरीके का जो transfer है, यह साधारन transfer नहीं है, यह revocable transfer है, तो ऐसे assets का जो income होगा, उसके उपर यह tax नहीं भरेगा, किसको भरना पड़ेगा, transferer को करना पड़ेगा, तो revocable transfer of assets, यहाँ पर यह section नहीं आया निकल के, तो concept क्या चल रहा है, clubbing, clubbing का मतलब क्या होता है, जोड़ना, अगर आपने income को आपने कहीं और जगा पहुचाया है, तो वापस आपके income में वो add कर दिया जाएगा, तो यह दो section है, section 60 और section 61, 62, 63 भी इसी का part होता है, लेकिन हमें पढ़ना नहीं है, वो trust वगरा के उपर है, तो वो nominal सा हट चुका है, बहुत पुराना था, वो irrelevant हो चुका है, सबसे most important section आता है हमारा, पहले दो section में किसी को दिक्कत है, तो फिर हम आगले section में चले, दो section clear है, बस आपको पढ़के reading करके लिख नेटवर्क ठीक है, एक बार मैं refresh कर देता हूँ, तो दो जगह income tax की चोरी की जा रही थी, जिसको रोकने के लिए सरकार ने दो section लेके आया, पहला section section 60, 60 क्या कहता है, आप income किसी को नहीं दे सकते, अगर आपका assets आपके पास है, income किसी और को देंगे, तो वो income आपकी मानी जाएगी, section 61, section 61, ये क्या कहता है, कि अगर आपने assets भी उसको दे दिया, और income भी दे दिया, तो हम ये check करेंगे, कि assets कहीं आपका revocable तो नहीं है, तो revocable का मतलब, कहीं वो assets आपको बापसी तो कभी नहीं मिल जाएगा certain date पे, अगर ऐसा हुआ, तो फिर से ये income आपकी नह हुआ, मान के चलो, आपके exam में आ गया ये, ये आ गया, क्या है sir, clubbing of income minor child, जिसका भी यूटी वगरा या क्या कहते हैं, assignment assignment में अगर ये chapter आ रहा हो, इस question को तो बिलकुल याद कर लेना, क्योंकि इस chapter के अंदर सिर्फ जो question बनता है, exam में आने लाइक, एक ये बनता है, और आप कहीं भी देख लो, tenure वगरा कहीं भी देखना, clubbing of minor child का, तो sequence से हर paper में आता है ये, तो clubbing of income minor child, ये क्या है, मान लेते हैं, Mr. X, और मान लो, Mrs. X, तो सर काइदे से देखा जाए, तो ये दोनों क्या हुए? husband wife, अब जब ये husband wife है, तो इनके बच्चे भी होंगे, Mr. A, एक और बच्चा, मान लेते हैं, Miss B, एक और बच्चा, मान लेते हैं, Miss C, अब आपने देखा होगा कई बार, बच्चे के planning की, पहले तो planning नहीं होता था, लेकिन आज के time पे, बच्चों के career को लेके planning बहुत ज़्यादा किया जाता है, उनको पता है कि इतनी महगाई हो गई है, जब तक ये अपने teenage में आएगा, अठारा उननिस में तो इसे कहीं पढ़ाई लिखाई के लिए अच्छे कोर्स के लिए, अठारा बीस लाग से अगर कम नहीं लगेगा, अच्छे कोर्स के में बात कर रहा हूँ, अगर करवाते तो अठारा बीस लाग रुपे खर्च हो जाएंगे, तो पेरेंट्स क्या करते हैं, पेरेंट्स इनके नाम से कुछ पैसा जमा करना चालू कर देते हैं, चाहे उन्होंने क्या करा दिया, FD, चाहे उन्होंने क्या ले लिया, इन्सॉरिंस, चाहे उन्होंने इनके नाम पे कोई और जगह प्रॉपर्टी ले लिया, अब इन बच्चों की उमर तो अभी कितनी है सर एक साल दो साल, तीन साल अब FD कराया एक करोड का अब एक करोड का FD कराया तो साल का 6-7 लाग तो ब्याज आएगा अगर 6% भी ब्याज दे रही है अज के टाइम पे FD पे, तो कितना भी आजाएगा मैं मान लेता हूँ 5% दे रही है, ठीक है तो आपको कितना इंकम मिला Mr. X की इंकम ये भी वर्किंग है, इसकी इंकम मान लेते है 4 लाग रुपे है और Mrs. X ये भी वर्किंग है, इसकी इंकम 3 लाग 50 अजार यानि मैंने आपको हर किसी का इंकम का डिटेल दे दिया अब हुआ ये ये इंकम टेक्स देने गया बोला सर 4 लाग रुपे है, मेरी इंकम पे तो टेक्स लगेगा, नहीं अब इसकी वाइफ इंकम टेक्स देने के लिए जाती है अगर तो बोलते हैं मेरी तो साड़े 3 लाग रुपे हैं ये इंकम किसकी है 5 लाग सर ये इंकम 5 लाग रुपे इन तीनों के नाम पे जो FD है उसकी है 5 लाग गौर्मेंट ने का ये इंकम 5 लाग बोला ले लो बच्चों से जाके मेरी इंकम है नहीं जितने इंकम मेरी है उसका जिम्यदार पर मैं हूँ, मेरी वाइफ की इंकम से वो बच्चे की जम्य दर, अब बच्चों से पूछा तो भाईया बोला, पैन कार्ड ही नहीं है, तो इंकम पे टेक्स कहां से देंगे, तो बच्चों से तो वसूल, तो गौवर्मेंट को यहां पे सोचना पड़ गया, बच्चे के ना उनके पेरेंट्स के पास ही आएगा, सर इस केस के अंदर, गौवर्मेंट ने बोला भया, इस पे तो पेरेंट्स को टेक्स देना होगा, इस पे किसको टेक्स देना होगा, तो आप ऐसा नहीं बोल सकते के बच्चों को देंगा, तो पेरेंट्स को टेक्स देना होगा, अब आप पेरेंट से दो, आप मान लेते हैं, इसकी मम्मी के अकाउंट में, पैसे गौर्वर्मेंट ने बोला, आप पेरेंट मदर हो, आप ज्यादा देख भाल करते हो, आप से टेक्स लेंगे, वो नराज हो जाएगी, ऐसा कैसे, उसके फादर में जोड़ो, ये मेरी इंकम के उ इसके इंकम को जोड़ोगे, पता चला, इतना सारा टेक्स चला जाएगा, फादर में अगर जोड़ दिया जाए, तो यहाँ पे भी नाराजगी हो सकती है, यानि अब डिस्प्यूट क्या आ गया, कि किसके मान तो गए, लौ तो आ गया, कि ये इंकम जोड़ दिया जाएग किसमें, पेरिंट्स में, लेकिन डिस्प्यूट क्या आ गया, कि कौन से पेरिंट्स में, अगर अकेला ये कमा रहा हो, तो इसमें जोड़ दो, ये कुछ बोलेगी नहीं, ये भी कुछ निए बोल सकता, लेकिन अब दोनों कमा रहे हैं, तो लौ को गवर्मेंट को लेके आन गवर्मेंट को टेक्स ज़्यादा तब मिलेगा जब इनकम, गवर्मेंट ने का, हूज टोटल इनकम हायर, मतलब पेरिंट्स के केस में, जिसकी टोटल इनकम ज़्यादा होगी, उसमें एड कर दिया जाएगा, ये लौ में कहा, तो बताइए आप, टोटल इनकम किसकी ज़ गवर्मेंट केक्स ज़ाएगा, गवर्मेंट का, हम तुम्हें एग्जंशन देंगे, छूट देंगे, गवर्मेंट ने कहा, कि आपको एक्सिंशन दिया जाएगा, आप पूरा का, पूरा 5 लाग मत जोड़िये, हम आपको बेनिफिट देंगे, गौर्मेंट ने कहा आपका पांच लाक रुपे कमाई है न तो पांच लाक रुपे पूरा मत एड़ करिये इसमें से पंदरा सो रुपे का एक्जेम्शन है बाकी आप चार लाक अठानवे हजार पांच सो रुपे एड़ कर लेजिए इनके लड़ने के बाद ये फैसला आया कि आप जब कभी भी अपने बच्चे के इनकम को कोई भी पैरेंट्स हो whatever आपका X और Y मिसिस X मम्मी हो या पापा हो कोई भी हो अगर इनकम को जोड रहा हो तो हम आपको थोड़ा सा रिलेक्शेशन दे रहें पंदरा सो रुपे उस इनकम में से क्या कर लीजिएगा माइनस करके फिर एड करिएगा यह हमारा section 10 का exemption है exempted income जब पढ़ोगे ना तो वहां पर आपका आएगा कब फाइदा होता है इसको मानलो इसके बच्चे का income ही होता 1000 रुपे तो बोलता चल भाई ठीक है 1000 है पंदरा सो रुपे एक्जेम्ट है तो इसको ही taxable अब यह 1500 महीने का नह ही है अगर इसके 10 बच्चे हैं और दस बच्चों की income है ऐसा नहीं जितने बच्चे सीधा पंदा पंदा सो रुपे कर ले तो फिर पता चले बच्चे ही बच्चे हो गए ऐसे situation में बोला गया जिसकी income है उसकी income को जब आप club करेंगे तो उसमें से पंदा सो रुपे क्या कर कर लेना अब सब्स्ट्रेक कर लेना के नियू रिजिम के अंदर बोला भी या नियू रिजिम में भी एलावड है माइनस कर सकते हो 15सुरुपे वाली बात को नियू रिजिम में बोला गया 10 का हमाई एक्जम्शन नहीं देए जिगा new रिजिम में ये बोल दिया गया कहानी नहीं पर खतम नहीं हुई अब हज्बेंट वाइफ की इंकम में देखो ज्यादा फासला नहीं है कि कम का फासला है 50,000 का क्या पता अगली बार इसने कर लियो तो इसके इंकम आ गई कितनी मान लेते हैं 450 नेक्स्ट इयर इसकी इंकम कितनी आ गई एफडी तो फिक्स रहेगा अब सवाल आया कि अगर हम इसमें जोड़ें या फिर इसमें जोड़ें तो बोला गया कि एक बार जिसमें जुड़ गया उसी के अंदर जुड़ गया फिर ये चाहे घर पे खाली बैठर है परक नहीं पड़ता टेक्स तो इसको लेकिन आप देखो तो यहाँ पे थोड़ा सा क्या हो गया भेदवाओ तरीके से मतलब कि एक जस्टिफाई नहीं लग रहा हमें यापर गौर्मेंट ने कहा कि अगर ऐसा लग रहा है न क्यूंकि अगर ऐसा होता है तो फटा-फट इंकम स्विच करता रहता इंकम में कौर्मेंट ने कहा once एक बार आपका एड़िट हो जाता है continue year and year basis पे उसी के इंकम में एड़िट होता रहेगा लेकिन अगर ऐसा situation genuine है अपने assessing officer को letter लिखिए उनको बताईए कि अब मेरी income higher नहीं रही ये income clubbing करिए उसकी mother के अंदर जो की logical है assessing officer को लगता है कि सही बात बहुल रहे है assessing officer जिस साल से इसमें जोडने लगेगा फिर हर साल किसमे एड़ होने लगेगा इसके wife के अंदर तो यहाँ पे क्या बन के आया सर ये अभी कहानी यहाँ पे खतम नहीं हुई अब parents ने FD कराया तब तक तो चलता है वही है कि यार मैंने FD कराया था text jury के लिए कराया था अब मेरे में जोड दिया गया कोई दिक्कत नहीं चलेगा हुआ यह DID सुनाए ना dance india dance ठीक है इनके बच्चों ने DID में participate किया जब DID में participate किया और उन्होंने प्राइस जीत लिया एक बच्चे ने KBC में participate किया उसने भी प्राइस जीत लिया ठीक है अभी है बच्चे क्या ऐसा होता है कि अभी बच्चे है और यह participate करके प्राइस जीत सकते हैं जीत सकते हैं आपने देखा होगा KBC में भी participate करके इसने जीत लिया और एक बच्चा अपना खुद work कर रहा है वैसे कहता है कहा गया है कि child से labor work नहीं करा सकते labor work की बात अपना business तो कर सकते है अभी अपना business कर रहा है भई अपने दुकान पर खुद काम कर रहा है इसने अपने एक कोई दुकान खोल लिया सर ये भी कर रहा है अब government ने कहा कि भीया इसने कितना जीता इसने जीता 20 लाक रुपे इसने जीता 30 लाक रुपे और एक बच्चे ने क्या करा अपना खुद work किया और वहां से कमाया 5 लाक रुपे या तो mother में जोड़ेंगे या father के इंदर जोड़ेंगे अब parents में जब जोड़ दिया जाएगा income अगली बार से कोई भी parents अपने बच्चों को बोलेगा ने DID में जा या KBC में जा या किसी बच्चों को promote नहीं करेगा कि तू और तू कोई business कर बोलेगा भाई काम तू करेगा भुगतना हमें पढ़ेगा और वो पैसे मुझे पता है तू देगा नहीं मुझे पुरी जिंदगी बोलेगा मैंने KBC में कमाये थे वो बाले पैसे कहां गए मेरे तो government ने यहां पे सोचा यह बात तो सही कह रहा है जब government को लगा तो government ने इसके इंदर डाला exception बोला आज के बाद अगर कोई भी बच्चा अपने skill से अपने ability से पैसा कमायेगा तो वो income उनके parents में नहीं add होगा उस income पे tax उस बच्चे को खुद देना होगा उस बच्चे को उनका pen card हो चाए अधार card हो जो भी process हो उनका एक certificate minor child का बना के उनके बिहाब पे tax देना पड़ेगा तो बताओ जब बच्चों को tax देने की बात करी गई और साथ के साथ एक और clause डाला गया in case of अगर कोई भी children handicap है जो की section 80U के अंदर define है अगर कोई भी child handicap है ऐसे situation में उस बच्चे को खुद text देना है तो आपको लगेगा यार बच्चे handicap है उसी को text दिलवा रहे हैं तो बच्चे को उपर कुछ जादा ही burden पढ़ रहा है एक तो बच्चा चल फिर नहीं पा रहा है handicap है तो यहां पर आप बताईए इसने बोला कि बच्चा खुद देगा तो ये government के तरफ से relaxation है या punishment है relaxation है बच्चे की income 4-4-4 लाग है तीनों में से कोई text देगा क्या handicap है नहीं देगा text तो बच गया हर बच्चे का अपना अलग limit है तो tax बच गया तो government नहीं यहां पर relaxation दिया है punishment नहीं दिया handicap है बोला भईया तू handicap है तेरे parents तेरे नाम से FD करा रहे हैं मैं मानते हैं तो अब parents की income में तेरे income नहीं जोड़ेंगे तेरा individual count करेंगे तो जब हम income को individually count करने लग जाते नहीं तो सरकार को income tax कम मिलता है और यह इसलिए किया गया ताकि परमोट हो parents क्या करें handicap के नाम पर FD कराए ताकि खुदा ना खासता parents को कुछ हो जाए तो उसके नाम पर at least FD हो या कोई ऐसे income हो जिसके वज़े से वो अपना आगे की जिंदगी अच्छे से चला पाए तो यह rule था यहाँ पर बात खतम नहीं हुई कई बार ऐसा भी हुआ कि जो parents है ना और जो बच्चे हैं कई बार बच्चे क्या होते हैं हमारे इनके parents ही नहीं है मान लेते हैं इनके parents death हो जाती है minor child है यह या किसी reason से है ही नहीं इनके parents तो ऐसे situation में sir इसकी income किसमे club हो वैसे तो section बोलता है कि मम्मी या पापा में जोड़ दो अब तो ना तो इसके मम्मी है ना ही इसके पापा है और पापा जब थे FD करा के इसके नाम पे गए 5 करोड की FD करा दी हर साल income आ रहा है अब law तो यह नहीं कह सकता ने कि मम्मी में जोड़ो पापा मम्मी पापा तो गए अब income किसके नाम पे है बच्चे के नाम पे तो अगर वो income बच्चे को ही बोल दे तू टेक्स देगा तो सेक्चन को contradict मार गया यह पहले बोला कि अगर तू खुद skill से कमाएगा तब तू टेक्स दियो otherwise तेरे parents देंगे सेक्चन यह कहता है तो भाई तुम्हारे मम्मी पापा नहीं है तो तुम्हारा कोई ना कोई तो guardian होगा जो आपको देख रिक करता होगा तो वो टेक्स देना उसकी responsibility मानी जाएगी उसकी income में जोड दिया जाएगा तो यह पूरा सेक्चन था हमारा 64 सब सेक्चन 1A exam के अंदर बहुत important है इसको एक बार हम read भी कर लेंगे theoretical मैं एक बार conclude करता हूँ इस सेक्चन को सर सेक्चन क्या कहता है अगर कोई भी minor child की income earn करता है तो वो income उनके parents में जोड दिया जाता है parents के whose ever income जिसकी higher होगी उसके income में club कर दिया जाएगा but इसके कुछ exception है exception का है कि अगर वो अपने skill से पैसे कमा रहा है बच्चा अगर handicap है तो parents में income club वो से खुद individual देना पड़ेगा हाँ जब कभी भी parents के अंदर income add होगा तो ऐसे situation में 15100 रुपे का per child deduction minus करने के बाद balance amount क्या हो जाएगा add हो जाएगा चलि एक बार पढ़ भी लेते हैं अभी doubt लेंगे पहले हम section को complete कर ले चलिए sir section में पढ़ता जाता हूँ कहता है income clubbing of income of minor child section 1a income of minor child the income of minor child shall be include in the income of parents कहता है parents में जोड़ा जाएगा where the marriage of his parents जहां marriage his parents का है आपका substrate जहां पर exist करता है the income of that parents whose total income excluding the minor child minor income की छोड़ के जिसका income क्या होगा greater greater का मतलब जादा होगा उसमें जोड़ दिया जाएगा where the married his parents does not substitute जहां पर कहा गया जहां पर माता पिता के ही साधी हो चुकी है उस case के अंदर substance का मतलब है यानि माता पिता जो है वो married है उस situation के अंदर उसके parents में जिसके income जादा होगी वहाँ जोड़ा जाएगा लेकिन कहता है where the marriage parents does not subsist मतलब parents की शादी नहीं हुई है अभी income of parents who maintain the minor child जिसे मैंने बोला guardian मतलब parents है नहीं आप उसे गलत तरीके से मतलो मतलब के parents है नहीं parents नहीं है तो उसके शादी थोड़ी हुई है जो उसको रख रहा है तो उसके शादी नहीं हुई किसी से जरूरी थोड़ी है तो ऐसे situation में आपका जो इसको पालन पोशन कर रहा है उसी के income में जोड़ा जाएगा दो बाते बताएगे However, the following minor child shall not be included in the parents कुछ ऐसे income है जो की shall not be include parents में कब income from manual work by the minor child बच्चा अपने महनत से कमा रहा है income from activity involving application his minor specialized knowledge experience के इसाब से where the income minor child once include in the total income either the parents will continue to be include the total income of the same मतलब वो ही बात कह रहा है इस लाइन में एक बार parents में जोड़ गया लगातार add होता रहेगा parents आपका subsequent year also unless the assessing officer change necessary अगर assessing officer मान नहीं जाता है तब तक तो उसी में जोड़ता रहेगा minor child अब minor child कहता है minor child include step child मतलब सोतेला बेटा बेटी भी इसमें हो सकता है adopted child जो होगा income of handicap minor child the income of minor child suffering from disability of natural या तो nature से specified section ATU में जो given है बिमारी की list है ATU में ने बिमारी की list है हमने भी ATC ATD करा जब ATE पर आएंगे ATU पर आएंगे तो देखेंगे इतना exemption पंदरा सो रुपे each child under section 10 32 ये exemption allowed करता है हलाकि new regime कहता है भीया 10 हम नहीं देंगे आपको minus करने लेकिन ये जो parents वाला है child वाला है ये करता है मैं कह रहा हूँ कि exam के अंदर आपका question लगबग लगबग पै है कि ये पूछा जाएगा किसी भी format में पूछा जाए guardian tax भरेगा बताइए पहले यहां तक doubt कोई यहां तक कोई दिक्कत हमने अभी तक तीन section किया है section 60 60 क्या कहता है sir अपने income किसी को मत देना अगर without transfer of assets है तो आप में जुड जाएगा 61 कहता है तब भी आप में जुड जुड जाएगा और section 64 यह क्या कहता है कि अगर minor child का income है तो ऐसे situation में क्या होगा कि आपको tax parents को देना पड़ेगा पहले यहां तक बताइए कोई doubt yes each child होगा हर एक child का मिलेगा 15-1500 रुपे बताइए अगले section पर चले बस एक section छोटा सा रह गया chapter खतम doubt मैं सबका last में लूँगा 61 repeat कर दो revocable transfer है क्या आपने अगर कोई assets किसी के नाम पर transfer कर दिया और वो आपको कभी न कभी future में वापसी मिल जाएगा तो ऐसे situation में वो income आपकी हिमानी जाएगी आपने animal का name animal के नाम कर दे तो property बच्चा कह रहा है अगर property animal के नाम कर दे तो क्या होगा अब भाई animal के नाम पर मैंने तो देखा नहीं है गार्डियन तो गार्डियन ही नहीं रहे ना फिर तो तो फिर बच्चा अपने आपी देगा फिर तो कोई ना कोई देखिए exception के इसना आपके मन में बड़े सारे सवाल आते हैं कि सर ये section देखो कई बार क्या होता है जब हम section को पढ़ रहे होते हैं तो अगर section हमें समझ में आ जाता है तो हम वो भी चीज़े सोचने लग जाते हैं जो कि इस section के अंदर covered नहीं होता तो सर हर चीजों के exception है ऐसा ही एक बार सवाल आया कि माने लीजिए parents minor हो और child major हो तो क्या होगा parents minor हो और child major हो ऐसा possible है नहीं है simple सी बात है यह चला जाएगा exception केस में हर कोई अपना-पना text देगा कैसे possible हो सकता है simple सी बात है सर एक मान लेते हैं 60 year old एक person है इसने marriage किया 18 year old से अब जिस लड़की ने marriage किया इसके दो ही condition रहे होंगे number one या मजबूरी number two पैसा अब इसने marriage कर लिया अब भई इस लड़की ने क्या करा पहले से planning कर रखा था इस लड़की ने लड़के को बुलाया और इसको रातो रात इसकी उमर 18 साल से कम है मान लो और ये लड़का भी मान लो 17 साल अब जो इस विचारे 60 साल के उमर के जो दो बच्चे थे उसकी उमर 20-20 साल थी अब ये क्या हो गए इस दोनों के बच्चे नहीं बन गए लीगली आप नेचरली पर मत जाओ मैं लीगली की बात कर रहा हूँ 17 साल का लड़का था इसने इससे शादी कर लिया फिर बात में जाके ठीक है ना तो लीगली तो ऐससे सिचुएशन में सर हर जगा एक्सेप्शन है पढ़ने का सिंपल सा तरीका होता है कई बार चीजे समझ में आती है उसमें हम बहुत सारे कोशन ढूटते हैं यह अच्छी बात है लेकिन कई सारो सवाल जो है वो साइलेंटी रह जाता है जिसका जवाब जैसे बच्चे ने बोला प्रॉपर्टी एनिमल के नाम कर दिया तो क्या होगा भाई एनिमल के नाम पर प्रॉपर्टी तो मैंने देखा नहीं है एन्टेटेन्मेंट है अच्छा एनिमल के नाम पर बहता है अब पता नहीं भाई या मैंने मूवी और तो देखा नहीं है ठीक है अगले सेक्शन पर चलें यहां तक समझ में आरहा है सबको सर यहां तक तो बात समझ में आती है बड़ी आसान से लगती है कि हमने जो भी प्रॉपर्टी था इधर उदर किया जिसके वज़े से सेक्शन आया अब बात आ गई बिजनस के अंदर बिजनस के अंदर अगर आपको टेक्स की चोरी करनी हो तो अपने एक्सपेंसिस को बढ़ा दीजिए एक ही फंडा बचता है अगर आपका मैं बैलेंच शीट अगर पी एंडल की मैं बात करता हूँ आपके सामने एक पी एंडल रखता हूँ सपूस करो आपके सामने एक प्रॉफिट एंड लॉस है सर इधर हम लिखते हैं सेल्स बहुत जेनरल प्रॉफिट एंड लॉस सेल्स मान लेते हैं 50 लाग ठीक है अब सर यहाँ पर आएगा निकल के नेट प्रॉफिट मान लेते हैं हमारा पर्चेज 10 लाग और अधर एक्सपेंस 20 लाग तो सर कितना निकल के आया 20 लाग का नेट प्रॉफिट इसको 20 लाग के उपर टेक्स देना पड़ेगा अगर कंपनी है तो सीधा 30 परसेंट देना पड़ेगा पार्टनर्शिफ फर्म है तब भी 30 परसेंट देना पड़ेगा यानि 20 लाग पे 6 लाग रुपे का टेक्स देना होगा मैंने तो एक अमाउंट ले लिया मान लेते हैं यह जो बिजनस है अगर कंपनी है तो कंपनी के केस में बिजनस का मालिक कौन होता है बिजनस का मालिक होता है शेर होल्डर और आप यह मत समझ ना कि आपके पास एक शेर है तो आप मालिक हो कम से कम आपके पास एक इतना मेजुरेटी शेर हो जिससे आप कंपनी के डिसीजन को बदल सबो उसके लिए कहा गया law के अंदर जब आप company law पढ़ोगे न ये चीज़े काम आएगी company law के अंदर जब आप voting right पढ़ोगे आपका annual journal meeting जिसमें से एक सवाल पूछा ही जाएगा आपके exam में AGM के नाम से है तो वहाँ पे सवाल पूछा जाता है तो company law के अंदर कुछ बच्चों ने तो पेपर दे दिया होगा second में तो उनको पता भी होगा सर सवाल तो आता है annual journal meeting important chapter 1 तो सर वहाँ पे बोला गया कि अगर आपके पास 10% voting right है तो आप company के अंदर कुछ भी चीज़े बदल सकते हैं लेकिन यहाँ पे law में बोला गया कि आपके पास 20% किसी भी organization के अंदर हिस्सा है तो हम यह मानेंगे आप उस organization के किसी भी बात को मनवा सकते हो influence कर सकते हो मान लेते हैं Mr. X की कहानी है यह और Mr. X के पास 20 क्या इसके पास मान लो 51% है तो 20 minimum बोला गया है अगर जिसके पास भी 20% होता है उसको एक नाम दे दिया law ने substantial interest एक नाम दे दिया substantial interest यानि any person hold 20% और more उस person को हम सधारन person नहीं बोलेंगे उसका बोलेंगे इस organization में एक substantial interest है substantial मतलब majority एक उसका हिस्सा है और उसके हिसाफ से वो influence कर सकता है अब सर यह Mr. X की कहानी है इसका मैं मान लेता हूँ 51% है अब इसकी शादी हो चुकी है अब इसने क्या करा कि सोचा यार इंकम ज़्यादा है सबसे पहले तो इसने आपको पता होना चाहिए कि अपनी salary भी यह दिखाएगा क्योंकि business अलग और उनर इसने बोला इसको कम किया जाए salary salary इसने पांच लाग तब भी income बनके आया अभी भी इसको टेक्स देना है और मैं Mrs. X की qualification बताऊं तो qualification 5th पांच भी फेल इसके wife की qualification है पांच भी फेल अगर इसकी qualification पांच भी फेल है तो इसकी नौकरी कितने रुपे की मिलेगी आप अंदाज लगा सकते हो बहुत अच्छा एक job मिल जाएगा या फिर job मिलना मुश्किल नामुम्किन टाइप का है इसने क्या करा बुला यार income को बचाये जाए एक काम करते हैं मैं अपनी wife की salary डाल देता हूं और मिसिस एक्स की मैंने यहां salary डाल दिया और salary डाल दिया मैंने यहां पे 10 लाख रुपे बुला यार अब भी 5 लाख रुपे है इसकी wife घर पे रोटिया बना रही है लेकिन salary यहां डल रहा है उसका अब बुला यार अपनी wife को मैं sales manager की commission भी देता हूं कमीशन पांच लाख ही देते हैं इंकम क्या कर देते हैं बात खत्म अब इसको टेक्स देना पड़ेगा इस profit and loss के इसाफ से देखो नहीं देना पड़ेगा और जो कहानी बता है आपको साफ पता चल रहा है कितना गलत हो रहा है सरकार के साथ हो रहा है तो government के साथ जब गलत तरीके से निपटता है government फिर से section 64 का ही एक पार्ट है जैसे वह 1A था इसी तरीके से section 64 का government ने कहां भी है यहां पर तो गड़बड़ी है जब इसका टेक्स निकालने आए बोले यह आपने 10 लाग रुपे किसको सेलरी दिया बोला सर मेरी वाइफ है उसको सेलरी दिया कमीशन टूटल 15 लाग बुलाओ क्या करती है तो बोला कुछ नहीं बिजनस कर रही है हमारा support करती है बहुत अच्छा काम कर रही है बिजनस के अंदर और जब income tax officer आये तो एक बार फोन करके बुलाओ लिया भी जल्दी से आजा यहां बैठना है बस और कुछ नहीं करना उसने देखा इसको qualification और बात करने के तरीके से तो उससे लगा कि इसको तो नौकरी मिल ही नहीं सकती और यह यहां 15 लाख रुपए salary कमा रही है तो यहां कहीं न कहीं गड़बड़ी यानि इसकी salary इसके qualification से match अगर मान लेते हैं she is chartered accountant तो एक पल को मान सकते हैं बट 5 भी fail कोई skill नहीं है तो ऐसे situation में government ने क्या कहा कि भाई यह किसकी wife X ने बोला मेरा अब बोला X अपना आप detail बताओ क्या आपके पास 20% share है company का उसने बोला जी हाँ है बोला इसका मतलब आपके पास 20% से अगर जादा है तो हम मान लेंगे आपका इस company के अंदर क्या है substantial interest और यह substantial interest होनी की वज़े से जो income आपकी wife की है 15 लाख रुपए इस income पे आपकी wife tax नहीं देगी है बोला क्यूं सर ले लिजे tax 15 लाख तो taxable है बोला कि इस income पे आपके salary में जोड़के tax लेंगे हैं यानि अब आपकी salary कितनी बोल रहे थे आप 5 लाख 5 लाख बोलके बचना चाहते हो 87 लेके आपकी salary कितनी मानी जाएगी और अब हम 20 लाख पे आपसे tax भरे वसूल लेंगे जो कि automatically 30% के cover हो जाएगा तो law कहता है यहाँ पे कि अगर किसी भी husband और wife अगर किसी का substantial interest है और उसके किसी relative को remuneration, salary बोल रहो, commission बोल रहो या any kind of payment दिया जा रहा है जो कि उस relative के वैसे तो husband wife की बात है यहाँ पे relative मतलिखना अगर अपनी wife को दे रहा है spouse basically what है spouse तो अगर wife को दे रहा है या ऐसा भी तो हो सकता है wife ने अपने husband को यहाँ पे लगा दिया हो तो ऐसे situation में वो salary income वो सारा commission वो perquisits किसमे club कर दिया जाएगा उसके husband के अंदर और उसको tax देना पड़ेगा सर अगर मैं मान लो मैं बोलू कि इसका husband की भी qualification second fail है तो इसका husband भी second fail है तो भाईया husband के पास share है वो ले सकता है wife के पास तो share पहला condition अब जब ये condition आया तो थोड़ा सा ये पेचीदा बना condition और थोड़ा सा पेचीदा क्या बना इसके अंदर इसने कहा अब भाई government को थोड़ा घुमाया जाए ये इसका पी एंडल और इसका मैं share capital बोलता हूँ पर share capital जो है इसका है मान लेते हैं 5 लाग का जिसमें से 2 लाग रुपे hold कर लिए किसने hold कर लिए Mr. X ने और एक लाग रुपे hold कर लिए Mrs. X ने अब ये जो है वो है fifth fail अब इसको second fail बना देते हैं second fail दोनों की qualification इतनी अच्छी खासी है नहीं यहाँ पे sales मान लेते हैं 20 लाग और यहाँ पे purchase मान लेते हैं 5 लाग का अब दोनों की अब एक लाग का मतलब कितने percent hold होगे इसके पास और दो लाग का मतलब कितने percent यानि अब दोनों का ही substantial interest है husband का भी और wife का दोनों का substantial interest है यहाँ पे Mr. X की salary इसने रख लिया 10 लाग और Mrs. X की salary रख लिया इसने 5 लाग और income कर दिया अब समस्या यह आई कि अब किसकी income किस में जोड़ें कि दोनों director हैं दोनों का ही substantial interest है और यह काम किया इसलिए गया प्लैनिंग के साथ कि tax को बचाया जा सके क्योंकि एक का पांच लाग का जिरो कर दे एक दस पर कितना दे देगा पांच लाग रुपए तक थोड़ा बहुत देगा कम देगा वैसे 20 पर ज्यादा बनेगा अगर एक्स भी क्वालिफाई ना हो तब बता दिया अभी अभी देखते जाते हैं तो यहां पर किसकी इंकम किस में जोड़े या दोनों अलग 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 तब हम अलाउड करेंगे जब genuine case हो लेकिन आपको लग रहा है साफ साफ किया यह genuine case है नहीं है यहां पर पर्पस क् टेक्स की चोरी करना टेक्स को बचाना गवर्मेंट ने यहां पर उसी section को आगे ले जाते हुए बाते बोली कि सर अगर किसी एक का substantial interest है और उसने अपनी wife को अगर वहां पर join करवाया है salary दिया जा रहा है उसके qualification से match नहीं है तब तो उसके husband में जोड देंगे लेकिन उसकी wife का qualification है उसकी according तो दोनों अलग-अलग देंगे यहां पर जिसकी income जादा होगी जिसकी income जादा होगी सर income कौन सी total income total other income other than salary यानि salary को छोड़ कर जिसकी income जादा होगी उसके income में add कर दिया जाएगा suppose करो Mr. X का HP का income हमारा 2,00,00 है और Mrs. X का भी HP का income 1,00,00 है अब total income जादा किसकी है X की हमें salary को consider नहीं करना मतलब salary को छोड़ कर जो जादा income है उसके अंदर club कर दिया जाएगा और उसके हिसाब से यहां पर taxable कर दिया जाएगा उसके income पर यानि जिसका substantial interest हुआ भाई SSC भी थोड़ी चुप रहेगा SSC ने बोला देखो अब मैं बताता हूँ substantial interest की definition Sir मेरी sales 50,00,00, expense 10,00,00, मैंने बोला salary और इसको कर देते हैं हम suppose 30,00,00, salary 5,00,00 और salary 10,00,00, यह X की और यह Mrs. X की जो share है company का वो है 10,00,00, रुपे का 10,00,00 में से 50,000 लिए Mr. X ने कितने परसेंट हुआ 10,00,00,00, अपने फादर को दिलवाया 2,00,00, अपनी मदर को दिलवाया 1,00,00, तो total इसके पास हो गए इसकी वाइफ ने अपने पास रखा 1,00,00, और वाइफ ने अपने फादर को दिलवा दिया 2,00,00, अपने ब्रदर को दिलवा दिया 3,00,00, total कितने हो गए यहाँ पे 4,50, और यहाँ पे कितने हो गए 5,00, 3,00, 5,00, और एक 6,00, तो 50,000 कर देते हैं 250 कर देते हैं, ठीक है total यहाँ पे हो गए अब मुझे बताईए क्या Mrs. X या Mr. X किसी के पास 20% है Mr. X और Mrs. कैस इसके पास तो सर और इसके पास कुछ हिन्हों ने इस तरीके से चला के दिखाई अब इसका substantial interest तो है नहीं और salary भी यह ले रहे हैं tax की भी चोरी कर रहे हैं government फिर से इसके अंदर आगे और line लिखती है substantial interest mean कि या तो वो SSC hold करता हो 20% या उसका कोई भी relative अगर उसका relative भी कोई hold कर रहा हो तो माने लेंगे वो सारे share आपके पास ही है और उसको add करके हम substantial interest calculate करेंगे और जैसा ही आपका substantial interest होगा जिसकी income ज़ादा होगी उसके अंदर क्या कर देंगे इसको add कर देंगे उसकी income में क्या करेंगे पुल अच्छा सा relative में जोड़ोगे यानि ये वाला हमारा logic fail कर दिया अगली बार क्या करा इसने एक लाख x ने रखा और y ने एक लाख रखा बाकी बाहर outsider है हमें नहीं पता एक लाख x ने रखा और एक लाख y ने या फिर 1.5 मान लेते हैं 1.5 अब x की holding कितने परसेंट है 10 परसेंट और mrs. y है sorry mrs. x की holding कितनी है अलग-अलग अब तो सबसांसर इंट्रस ने का है नहीं और नहीं इसके relative के पास भी है तो क्या होगा आब तो भोला लॉने के भाईया मिया बीबी यानि husband wife आप भी तो आपस में relative ही हो आप दोनों के club कर दिया जाएगा जूड दिया जाएगा यानि husband के लिए wife relative wife के लिए यानि आप दोनों का सबस्टांसर इंट्रस नप बन रहे है और इसके हिसाब से हम आपका income का treatment करेंगे यानि इस वाले example में अगर देखा जाएना तो इसका कितना share है सर्फ 45 तो है और इसकी wife का भी इसमें जूड जाएगा एक लाग तो इसका share हो गया पाँच लाग पचास जार अगर शियर निकालने की बात हुई तो total overall हम concept को देखें तो कहता क्या है कि अगर किसी भी business किसी organization में अगर उसने अपने spouse को salary, remuneration कुछ भी दे रहा है तो अगर आपका substantial interest है तो आपकी income में उसको club किया जाएगा दोनों का substantial interest है तो दोनों में से जिसका भी ज़्यादा income होगा salary वाली income को छोड़ करके उसके अंदर club कर दिया जाएगा substantial interest में सरिफ आपके पास share होना जरूरी नहीं है husband और wife का दोनों का तो जोड़ा ही जाएगा साथ के साथ अगर आपके relative के हैं उसको भी जोड़ा जाएगा सर यहाँ पे relative की भी definition जाननी बहुत जरूरी है relative में कौन आता है तो sir blood relation की बात करा गया wife के side से जो wife के blood relation में यानि इसके brother होगे इसके sister होगे और जो यहाँ पे आपका x है इसके relative relative में तो देखा जाए तो Mr. X की जो mother है इसके भी relative लगी ultimately देखा जाए और इसकी mother इसके भी relative लगी तो ऐसा नहीं है blood relation count होगा यहाँ पे relative में जब हम other source करेंगे ना तब relative का definition देखेंगे कि किस को जब gift दिया जाता है relative से non relative से तब देखेंगे कि वहाँ पे क्या concept है तो overall यह बाते चली इस section के अंदर एक बार इस section को हम पढ़ लेते हैं क्या कहता है चलिए सर 6412 कहता है payment of salary commission etc spouse यानि husband wife किसी के लिए payment किया जाए क्या कहता है if an individual has a substantial interest ज्यान दीजिए यह word बहुत important है substantial interest का मतलब holding equity share company carrying at least 20% और voting power known company में concerned at least और अगर partnership है अगर individual है तो वहाँ पे भी 20% हुआ तो अलग himself या herself more of his her relative taken together मतलब bracket में जो बाते कही गई है तो जो बाते मैं समझा रहा था 20% होना चाहिए और उसके अंदर उसके relative को भी include करके रखा गया है in a concern than any payment by way of salary, commission, fee any other form of remuneration किसी और form में दिया जाएगा by the concern the spouse of that individual will be club with the income of individual for example एक example है Mr. X substantial interest A, B company के अंदर the company pay 10,000 rupees to Mrs. X as a commission order secured by her for company मतलब उसने order secured किया है this amount will be include in the income of Mr. X however the provision not apply कहता है this provision will not apply where the spouse receive salary, commission, etc आपका virtue of the his or her technical professional qualification के हिसाब से होगा तो include नहीं होगा नहीं होगा बच्चे कह रहे हैं सर theory का note देखो 10 year के अंदर मैंने सारा दे रखा है मैं वहीं से पढ़ रहा हूँ ठीक है पहली बात और दूसरी बात आपको ये PDF format में मिल जाता है ये सारा class note तो आप वहाँ से वैसे तो मैं कहूँगा के 10 year के अंदर है तो आप 10 year ले लीजिए जिससे के ठीक रहेगा उसके अंदर भी मैंने जो theory है आप बुक में देखेंगे तो थोड़ा लेंदी है लेकिन उसके अंदर मैंने इतना लिखा है कि एक्जाम के लिए sufficient हो लेकिन हाँ याद रखिएगा क्योंकि मेरे पास काफे सारे बच्चे पढ़ते हैं तो हर को ये ऐसा लिखके आएगा जहां दोनो substantial interest होगा concerned both are received remuneration salary commission etc firm such concerned then the remuneration received will be included in the income spouse whose total income excluding remuneration income is more तो जो बाते मैंने बताई है simple सी बात कि भया वही सारी बाते आपको यहाँ पे थियोरी में लिखी हुई मिलेगी तो आपको अगर मेरी कहानी याद है तो थियोरी आप easily पढ़ोगे तो समझ में भी आ जाएगा और लिख भी पाऊगे इसके बाद यहां तक हमारे जो exam के point of view से यह chapter खतम होता है इसके अंदर कुछ एक section है कि son's wife son's wife का मतलब है कि ससुर ने अपने बेटे की मतलब कि father ने अपने बेटे की wife के नाम पे कोई income दे दिया या कई बार क्या होता है husband ने अपनी wife को पैसे दे दिया ले भाई पैसे ले उसकी wife ने उस पैसे से business कर लिया अब जब उस पैसे से उसने business किया तो वहां से पैसे भी कमाएं और उसकी wife ने एक जो business किया वो ऐसे नहीं किया कि उतने पैसे से किया अगर उसी पैसे से business किये जा रहे हैं उसकी wife के द्वारा तो सारा income उसके husband में club होगा उसका income भी कुछ उसकी wife ने और भी मिला दिया तो एक छोटा सा section है इसके अंदर पहले यहां तक देख लिजिए सबसे important वही था minor child वाला किसी को कोई दिक्कत है तो अब पूछ सकते हैं बिल्कुल यह chapter बच्चे पूछने पूरा theory है इसमें कोई भी practical question नहीं है लेकिन हाँ यह जब हम निकालेंगे individual assessment यानि total income निकालेंगे तो उसके बीच में यह point डाल देगा आपने देखा होगा पहले भी question में आगया other source से income है तो या फिर कुछ child का income आएगा तो बीच में आ सकता है बाकि यह पूरा theoretical ऐसा कोई practical question ही नहीं